गुरु पूर्णिमा गुरु और शिष्य के संबंधों का अद्भुत पर्व है। भारतीय संस्कृति की गरिमा, उसकी महिमा गुरु और शिष्य संबंधों के कारण ही है। कोई भी ऐसा एक भी महापुरुष नहीं है जिनके कोई अपने गुरु न हो। ईश्वर तक पहुंचने के लिए, अध्यात्म पथ में आगे बढ़ने के लिए, जीवन के लौकिक और पारलौकिक समस्याओं के समाधान के लिए एक मार्गदर्शक की आवश्यकता पड़ती है। यूँ समझ ले कि हम अंधेरे में यात्रा कर रहे हैं। एक अंधा व्यक्ति यदि यात्रा करेगा तो वो कहाँ जाएगा? या तो जहाँ है वहीं भटकता रहेगा अथवा कहीं आगे पीछे चला जाएगा। इसलिए उसकी एक आवश्यकता होती है कि कोई आँख वाला या तो कोई डॉक्टर हो जो उसकी आँखों का इलाज करके उसके आँखों में रोशनी भर दे और मार्ग उसे दिखाई पड़ने लगे, अथवा उसकी आंखें ठीक होने लायक न हो तो स्वयं उसका हाथ पकड़कर मंजिल तक ले जाए। ये जो डॉक्टर है, आँखों का चिकित्सक है या दृष्टि वाला व्यक्ति है, वही सद्गुरु होता है। अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाने वाली सत्ता का नाम गुरु है, जो हमें असत्य से सत्य की ओर ले जाता है। और गुरु की कृपा, उनकी महिमा अपार है। अपने तप की शक्ति, संचित पुण्य, समस्त साधनों को शिष्यों के लिए खर्च करते हैं और उनका कल्याण करते हैं। कभी भी नरेंद्र स्वामी विवेकानंद नहीं बन पाते अगर रामकृष्ण परमहंस का संरक्षण न मिलता। कभी भी शिवा छत्रपति शिवाजी न बन पाते अगर उन्हें समर्थ गुरु रामदास का आशीष न मिलता। कभी भी छत्रसाल छत्रसाल न बन पाते यदि प्राणनाथ का आशीर्वाद न मिलता। मत्स्येंद्रनाथ से गोरखनाथ, या यूँ कहें गुरु दत्तात्रेय के मत्स्येंद्रनाथ, मत्स्येंद्रनाथ के गोरखनाथ और गोरखनाथ के अन्यान्य शिष्य, और उसी परंपरा में हमारे अखाड़ों की परंपरा है। स्वामी रामानंद से संत पीपा, संत दादू, संत रैदास, संत कबीर, ऐसे गुरु शिष्यों की परंपरा हमारी संस्कृति है। और आज श्रद्धा और समझ के अभाव में हम गुरु तत्व को नहीं समझ पाते। लोग कहते हैं सदगुरु आज नहीं मिलते। हमारा प्रश्न ये है कि सच्चे शिष्य कहाँ मिलते हैं? जैसे शिष्य होंगे वैसे ही गुरु भी मिलेंगे, जिसके अंदर श्रद्धा है, भावना है और प्रबल जिजीविषा है और उत्कट अभिप्सा है अध्यात्म के प्रति, परमात्मा के प्रति, उन्हें सदगुरु अवश्य मिलते हैं।
और गुरु पूर्णिमा एक ऐसा पावन अवसर है कि शिष्य अपने गुरु के प्रति अपनी अविरल और सहज श्रद्धा को अर्पित करता है और गुरु की कृपा उनके ऊपर बरसती है। इस गुरु पूर्णिमा पर आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।